Good afternoon friends, आज हम पढ़ेंगे rounded top rounded bottom pattern. अब जैसे सबसे पहले है Rounded top pattern, इसमें क्या होगा, तीन चीज़ें देखनी है। एक तो होना चाहिए uptrend. Uptrend जैसे यहाँ से क्या चल रहा है, मार्केट uptrend में चल रही है। उसके बाद एक होना चाहिए Rounded top. Rounded top जिसके, जिस लेवल को वो रिस्पेक्ट कर रही है, मतलब यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रही है, इसके ऊपर जो है प्राइस नहीं जा रहा है। और एक होती है नेक लाइन। नेक लाइन क्या करता है, जिस पे जैसे यहाँ से सपोर्ट लिया ऊपर गई, फिर यहाँ पे Rounded top बनाया उसने, फिर नीचे आ रही है, फिर यहाँ पे ये क्या कर रहा है, सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। जैसे ही इस लेवल को ब्रेक किया, यहाँ पे नेक लाइन को ब्रेक किया, तो हमारी एंट्री यहाँ पे बन जाएगी। हम यहाँ क्या करेंगे, शॉर्ट सेल कर देंगे या पीई बाय कर लेंगे। और हमारा टारगेट कितना होगा, जितनी इसकी हाइट होगी, नेक लाइन की हाइट होगी, नेक लाइन से ऊपर Rounded top की हाइट होगी, उतना ही हमारा यहाँ से नीचे का टारगेट बन जाएगा। अब अगला है rounded bottom candlestick pattern. ये Rounded top का उल्टा है। इसमें क्या है, downtrend चल रहा था, जो दोनों पैटर्न है वो क्या है, हमारे ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न है। जैसे यहाँ से downtrend चल रहा था, इसने एक Rounded top बनाया, नेक लाइन पे क्या कर रहा था, अब नेक लाइन रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, मतलब यहाँ पे इसको ब्रेक कर रहा है, और जैसे इसको टच करता है तो ये प्राइस में काफ़ी ज़्यादा फॉल आता है और ये राउंड शेप बना रहा है नीचे। और जैसे ही नेक लाइन के ऊपर गया, एक कैंडल इसके ऊपर क्लोज करी और इसके ऊपर जैसे ही निकला, हमने क्या करा, एंट्री बना ली। और हमारा जो टारगेट होगा, जितनी इसकी डेप्थ है नेक लाइन की, उतना ही हमारा ऊपर टारगेट हो जाएगा। तो हम इसमें सी ई बाय कर लेंगे, ये है, इसमें हम सी ई बाय कर लेंगे, ठीक है। Please subscribe to my channel stock mantra. अभी हमने पढ़ा है। Thank you.